नमस्कार दोस्तों, कैसे हो सभी? I hope आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं LISSAJOUS PATTERN के बारे में बात करने वाला हूं। तो बहुत सारे बच्चों की डिमांड आ रही थी, तो इसको बहुत ही कम टाइम के अंदर मैं आपको पूरे क्वेश्चंस या पूरे कंसेप्ट, पूरे ट्रिक्स में समझा दूंगा। और ये टॉपिक इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि mahavitaran में प्रीवियसली पूछा गया, mahatransco ae में, SSC JE, RRB JE, engineering service examination, GATE examination और भी बहुत सारे एग्जामिनेशन में पूछा गया। तो ये आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसके हर एक कंसेप्ट समझते हैं। तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना एंड लेट्स स्टार्ट। या देखो cro के अंदर है ना, ये जो डिफरेंट पैटर्न्स है ना उसकी स्क्रीन पे बनते हैं। अब इसी पैटर्न को एनालिसिस करके हम ये पता कर सकते हैं what is a phase difference and what is a frequency. देखो जैसे मैं cro की बात करूं तो cro में दो डिफ्लेक्शन प्लेट होती है, एक वर्टिकल डिफ्लेक्शन, तो वहां पे आप वोल्टेज लगा दिए जैसे इनपुट सिग्नल आ गया। ऐसे ही आप क्या लगाते हो, दूसरी प्लेट पे भी एक सिग्नल प्रोवाइड करते हो। दोनों सिग्नल के बीच में कितना फेज डिफरेंस है, कितनी फ्रीक्वेंसी है, वो सब हम पता करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए ये स्क्रीन पे बनी हुई डिजाइन से मैं फेज डिफरेंस या फ्रीक्वेंसी निकाल सकता हूं। Got it. अब ये हेल्थ केयर सेक्टर हो गया, इलेक्ट्रिकल लैब्स हो गया, इलेक्ट्रॉनिक लैब्स, इन सब में दिखाई देता है। अब आपके एग्जाम में आते कैसे क्वेश्चन है, देखो एक टाइप का क्वेश्चन ये बनता है कि डायग्राम से डायग्राम को देख के आपको पता लगाना है कि फेज डिफरेंस क्या है या फ्रीक्वेंसी क्या है। दूसरा टाइप का क्वेश्चन ये बनता है कि फेज डिफरेंस को देख के आपको ये पता लगाना है कि भैया डायग्राम की क्या डिजाइन हो सकती है, सर्कल बनेगा, लाइन बनेगा, है ना। तो इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो मैं सभी करवा देता हूं। तो पहला टॉपिक कवर करते हैं कि डायग्राम को देख के आप फेज डिफरेंस या फ्रीक्वेंसी को कैसे पता लगा सकते हैं। मान लो कि ये वाला मैं क्वेश्चन नंबर वन लेता हूं, ठीक है, और इसने एक डायग्राम दे दिया मेरे को। ये रही बच्चे आपकी एक्स एक्सिस और ये बच्चे आपकी रही वाई एक्सिस। Got it. मान लो कि एक्स एक्सिस को और वाई एक्सिस को कहीं डिफरेंट डिफरेंट वे में इसने कट किया। जैसे मतलब मैं अभी वाई एक्सिस के हिसाब से बात करता हूं, जैसे मान लो इस पॉइंट पे इसने कट किया तो इसको मैं बोल देता हूं ये ओरिजिन और ये ए पॉइंट हो गया। तो ए से ओ तक की जो डिस्टेंस होती है, कितनी बोली, ए से ओ तक की डिस्टेंस, उसको हम लोग बोल देते हैं वाई वन। Got it. और ये जो सबसे ऊपर वाला जो एंड होता है उसकी हाइट बेटा एक्स एक्सिस से नाप लो। Got it. किससे नापोगे बेटा, एक्स एक्सिस से नाप लो। तो इसको हमने बोल दिया वाई टू। तो वाई वन और वाई टू दो आपके क्या मिल गए, यहां पे वर्टिकल डिस्टेंस मिल गई। ऐसे ही बच्चे आप हॉरिजॉन्टल भी निकाल सकते हो। तो यहां पे यदि मैं फेज डिफरेंस की बात करूंगा बच्चों, तो ये हो गया sine inverse, sine inverse Y one divided by कितना हो गया वाई टू। तो जो भी वाई वन की डिस्टेंस होगी, जो भी वाई टू की डिस्टेंस होगी, वो आप यहां पे पुट कर दो, ठीक है। मान लो लेट, लेट वाई वन की जो डायमेंशन है, वाई वन की जो डायमेंशन है वो कितनी आ रही है, मान लो कि फॉर एन एग्जांपल टू आ रही है, टू सेंटीमीटर, और वाई टू की जो डिस्टेंस आ रही है वो फोर सेंटीमीटर आ रही है। Got it. तो जब मैं इसमें पुट करूंगा तो सीधी सी बात है साइन इनवर्स टू अपॉन फोर और टू अपॉन फोर को कट करूंगा तो वन अपॉन टू आ जाएगा। तो साइन इनवर्स के अंदर ये वन अपॉन टू आ गया। Got it. और साइन इनवर्स वन अपॉन टू आपको भी पता है कितना होता है बेटा, थर्टी डिग्री होता है। Got it, that is five by six.
अच्छा, ये तो एक डिजाइन रही। एक और डिजाइन में भी बात कर सकते हैं, केस नंबर टू मान लो मैं लेता हूं। मान लो एक ऐसा क्वेश्चन आया जिसका ये जो एलिप्स टाइप का बना गया है, वो उसका जो डायरेक्शन है, अपर डायरेक्शन, वो लेफ्ट में है। कहां पे है बेटा? लेफ्ट में। यदि लेफ्ट सिचुएशन में होगा, फॉर्मूला सेम लगाना है, बट आपको यहां पे एक चीज से माइनस करना पड़ेगा, pi minus sine inverse y one divided by y two. Y one वही है जो पहले था, ये जहां पे वर्टिकल एक्सिस को कट करेगा ओ से लेके ए की डिस्टेंस, ये हो गई बेटा वाई वन। जो सबसे ऊपर वाला जो एंड है उसको एक्स एक्सिस से जितनी डायमेंशन दूर रखा है आपने, वो हो गया वाई टू, ठीक है। बट इसका ये देखो पैटर्न समझो कि इसका जो अपर फेस है वो कहां पे, लेफ्ट में, ठीक है। तो पाई बोल सकते हो या फिर 180 डिग्री, ये दो क्वेश्चन यहां से इस टाइप से बन जाते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। कर लोगे बच्चे? अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले पे, नेक्स्ट वाले पे कि डायग्राम को देख के फ्रीक्वेंसी का कैसे अंदाजा लगाएं। तो यहां पे टेंजेंसी का कंसेप्ट दिया जाता है, यहां पे टेंजेंसीज का कंसेप्ट दिया जाता है। जैसे ये बहुत सारे डायग्राम है, इसके नीचे कुछ रेशियोज दिख रहे हैं, मैं यहां पे आपको ना कुछ एक फॉर्मूला लिखवा देता हूं, आपको बहुत काम आएगा। जैसे सर, जैसे मान लो कि क्वेश्चन रहते हैं डिफरेंट टाइप के, आपने क्या लगाया बच्चे, मान लो कि स्टार्टिंग में ये मान लो पकड़ लो इसको, अब यहां पे वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट में आपने कुछ वोल्टेज लगाया होगा, हॉरिजॉन्टल पे कुछ वोल्टेज लगाया होगा, उसकी फ्रीक्वेंसी अलग, इसकी फ्रीक्वेंसी अलग, और उन दोनों फ्रीक्वेंसी को आपको पता करना है। मान लो एक की फ्रीक्वेंसी अवेलेबल है आपके पास, तो दूसरे की फ्रीक्वेंसी आप निकाल सकते हो बहुत ही आसानी से। कैसे, वो भी डायग्राम देख के देखो कैसे कर सकते हैं। इसका सीधा सा फॉर्मूला है, मान लो कि कोई भी मान लो कि फ्रीक्वेंसी है, मान लो कि वर्टिकल पे जो आपने लगाया उसकी फ्रीक्वेंसी है एफ वाई, ठीक है, और हॉरिजॉन्टल प्लेट पे जो लगाया सिग्नल उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है, एफ एक्स। Got it? ये दो चीजें हैं। तो इसका फॉर्मूला जाता है F Y divided by F X is equal to the horizontal tendency is equal to horizontal tangencies, कितना सिंपल है, divided by vertical tangencies, divided by vertical tangencies. Got it? ये दो फॉर्मूला, ये जो बेसिक फॉर्मूला वो ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहां से एक समझो, एक चीज समझो, यदि मान लो कि मैं इस क्वेश्चन में टेंजेंसीज फाइंड करना चाहता हूं, ठीक है, और मान लो कि क्वेश्चन में यह दिया है कि भाई जो तुमने वर्टिकल पे सिग्नल लगाया या मान लो कि हॉरिजॉन्टल पे जो सिग्नल लगाया एफ एच, उसका जो फ्रीक्वेंसी एफ एच जो है वो कितना है, हंड्रेड हर्ट्ज है।
आपको फाइंड करना है, एफ वाई फाइंड करना है। तो इस डायग्राम का देख के आप पता लगा सकते हो। देखो कैसे, मैं क्या करूंगा, एक लाइन खींचूंगा, ठीक है, ये डायग्राम जो सर्कल वाला बात कर रहा हूं, इस पे एक लाइन खींचूंगा, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। दो कंसेप्ट होते हैं, या तो आप टेंजेंट बनाते हो, पर मैं टेंजेंट वाला नहीं करता हूं, मेरी जो ट्रिक बता रहा हूं वो यूज कर लेना, कभी क्वेश्चन नहीं अटकेगा। मैं रीजन भी दूंगा लास्ट में जाके क्यों मैं ऐसा बोलता हूं। यहां पे इसको कट करो, सर्कल की बात कर रहा हूं, तो सर्कल को इसने दो जगह कट किया, तो हॉरिजॉन्टल ने, हॉरिजॉन्टल लाइन ने सर्कल को कितनी जगह कट किया, दो जगह। तो हॉरिजॉन्टल टेंजेंसीज मतलब टी एक्स, हॉरिजॉन्टल टेंजेंसीज मतलब टी एक्स कितना हो गया, टू। ऐसे ही बच्चे वर्टिकल टेंजेंसीज देखो, तो इसको कहां पे कट किया, दो जगह, दो जगह। तो वर्टिकल टेंजेंसीज टी वाई कितना हो गया बेटा, <coughs> टू हो गया। तो यहां से बच्चे आपका क्या बन गया, F Y divided by F H which is equal to T X divided by कितना हो गया, टी वाई हो गया। टी एक्स कितना है सर टू और टी वाई कितना है टू, टू से टू कैंसिल, तो कितना हो गया वन इस टू वन का रेशियो आ गया। तो देख लीजिए बेटा ये वन इस टू वन का रेशियो आ गया, गॉट इट। अब आ जाओ बेटा सेकंड पे, इस पे भी ऐसे ही हॉरिजॉन्टल लाइन खींचो। जैसे ही बच्चे आप हॉरिजॉन्टल एक लाइन खींचोगे तो यहां पे सबसे ज्यादा आपके पास कंफ्यूजन अराइज होता है कि सर हम यहां से लाइन निकालें या यहां से। बेटा जहां पे ज्यादा सबसे ज्यादा है नहीं आपको इंटरसेक्शन मिलेगा ना, वहां से आप निकाल दो, जैसे ये है, ठीक है, समझे मेरी बात। तो यहां पे एक लाइन, एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट और यहां पे कितना हो गया चौथा पॉइंट। चार पॉइंट से ये टेंजेंट जो लाइन है वो कट करके निकल रही है। तो टी एक्स की वैल्यू हो गई फोर। ऐसे ही बच्चे आप सोच रहे हो कि वर्टिकल लाइन में यहां से निकाल दूं, बिल्कुल बिल्कुल बीच से निकाल दूं, तो वो गलत होगा, उसमें आपके कुछ पॉइंट मिस हो जाएंगे। आपको कोई भी एक जगह ऐसी पकड़ो जहां पे सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी हो। तो एक हमने ये जगह पकड़ ली और यहां पे कहां पे कट कर रहा है, दो जगह पे कट कर रहा है, टी वाई इक्वल टू टू, ठीक है। तो आप मुझे बताओ कितना हो गया टी एक्स डिवाइडेड एफ, ठीक है, एफ वाई डिवाइडेड बाई कितना हो गया एफ एक्स, ठीक है, एफ एच या एफ एक्स बोल सकते हो, is equal to T X divided by T Y which is equal to T X मतलब हॉरिजॉन्टल टेंजेंसीज, मतलब चार जगह कट किया, फोर डिवाइडेड बाई टू, तो मतलब कितना आ गया टू इस टू वन का रेशियो। अब आ जाओ थर्ड वाले पे आ जाओ। ऐसे बच्चे इसको कट करो, सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी ऐसे मत ले लेना क्योंकि यहां पे एक पॉइंट कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा, तो हम लोग ऐसे लेंगे जहां पे ज्यादा है। एक पॉइंट यहां पे कट हुआ, एक पॉइंट यहां पे कट हुआ, तो टी एक्स की वैल्यू कितनी टू। फिर वर्टिकल से निकाल दो, यहां से मत निकालना, ये गलत तरीका हो जाएगा क्योंकि यहां पे सेंटर पे कोइंसाइड हो रहा है, ठीक है। तो हम लोग यहां से निकालेंगे, साइड से निकालेंगे, एक दो तीन और चार। तो टी वाई कितना हो गया बेटा चार हो गया। टी वाई कितना हो गया बेटा चार हो गया। तो T X divided by T Y कितना हो गया बेटा टू डिवाइडेड बाई फोर, मतलब वन इस टू टू का रेशियो।
क्लियर? ठीक है, चलो और भी क्वेश्चन करते हैं, क्लियर होते जाएंगे, सब क्वेश्चन एक साथ कर लो। फिर यदि हम लोग बात करें यहां पे, तो यहां पे देखो एक लाइन खींची, बिल्कुल बीच से मत निकाल देना, ये यहां से एक दो तीन पॉइंट कॉम्प्रोमाइज हो जाएंगे, ठीक है, आपको कॉम्प्रोमाइज कुछ नहीं करना है। एक दो तीन चार पांच और छह, तो ये कितनी आई बेटा, छह। ऐसे ही बच्चे आप लाइन है ना बिल्कुल बीच से मत निकाल देना, यहां पे एक पॉइंट कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा, कहीं से भी निकालो जहां पे सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी हो, कहीं से भी निकाल दो, यहां पे भी है, यहां पे भी है, यहां पे भी है, ऐसे है, तो मैंने कहीं भी एक जगह निकाल लिया। तो यहां से सर दो पॉइंट इंटरसेक्शन बन रहे हैं, दो पॉइंट इंटरसेक्शन बन रहे हैं, तो ये बन गया टू आ गया, तो कितना बन गया, हॉरिजॉन्टल डिवाइडेड बाय वर्टिकल, तो सिक्स डिवाइडेड बाय टू, तो कितना हो गया थ्री इज टू वन का रेशियो। ऐसे बच्चे यहां पे निकाल दो, ऐसे बच्चे यहां पे निकाल दो, ऐसे बच्चे यहां पे निकाल दो, एक ऐसी जगह ढूंढो जहां पे सबसे ज्यादा कटिंग मिल रही हो, ठीक है, एक दो तीन चार पांच और ये छह, छह जगह मिल रही है। तो हॉरिजॉन्टल टेंजेंसी मतलब टी एक्स कितना हो गया सिक्स। वर्टिकल को देखो, वर्टिकल को देखो, वर्टिकल को देखो, चलो वर्टिकल को पकड़ो, यहां से निकाल दे, देखो कितनी पॉइंट्स आ रहे हैं, एक दो तीन और चार जगह कट रहा है। तो टीवाई की यदि मैं बात करूं तो कितना आ रहा है टीवाई, कितना आ रहा है टू, समझे? तो इसकी रेशियो कितना बन गया T X divided by T Y, छह डिवाइडेड बाई दो, तो मतलब बन गया थ्री इज टू वन। समझ में आ रही है चीजें, ठीक है। ये एक्चुअली इसमें चार जगह कट किया तो फोर, तो कितना आ गया थ्री डिवाइड, थ्री डिवाइडेड बाई कितना आ गया बेटा टू आ गया, गॉट इट, तो थ्री इज टू टू। ऐसे ही बच्चे आप लास्ट वाला भी कर सकते हैं। मैंने आपको होमवर्क दे रहा हूं, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना तो T X divided by T Y का क्या रेशियो होगा, ठीक है, आप करके देखना, मुझे कमेंट पे बताना। तो यहां तक आई होप आपने समझ लिया है, और ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं, कुछ बहुत तिकड़म नहीं है। तो जैसे यदि मैं पहले वाले क्वेश्चन की बात करूं कि हॉरिजॉन्टल हंड्रेड दिया था और या सेकंड की बात करूं, तो यदि हॉरिजॉन्टल हंड्रेड दिया था तो आपको एक समझो F Y divided by F H, ये टू इज टू वन आया, तो एफ वाई कितना हो गया टू इंटू कितना हंड्रेड, तो मतलब कितना हो गया टू हंड्रेड हर्ट्ज की सिग्नल आप अप्लाई करोगे, सिंपल। और ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं। So this is all about the basic fundamental. दिक्कत आती है इसमें जहां पे हाफ लूप का कंसेप्ट बनता है। जैसे आपने कई जगह ये पढ़ा होगा या कई टीचर्स भी ये सिखाते हैं कि भैया यहां से एक टेंजेंट बना दो। देखा जाए तो टेंजेंट कहां पे बनता है, बिल्कुल टच करके बनता है। तो यहां पे प्रॉब्लम ये आती है, आप क्या लेते हो बेटा वन टू थ्री ऐसा कंसेप्ट लेते हो, बट एक्चुअली जब भी हाफ लूप का कंसेप्ट लिया जाता है तो उसमें वन बाई टू लिखा जाएगा, गॉट इट। पर मैं कह रहा हूं ये सब झंझट छोड़ो, मैंने तुम्हें क्या सिखाया वो पकड़ो। सर एक ड, एक डंडी लाइन खींचो, एक लाइन खींचो जहां से सबसे ज्यादा कटिंग पॉइंट्स मिले, खींच दिया एक दो तीन चार पांच, ठीक है। तो टी एक्स की वैल्यू कितनी बेटा पांच।
एक ऐसा लाइन लो जहां से सबसे ज्यादा कटिंग मिले, ये वाली ले ली मैंने, ठीक है। चलो कहां पे, एक यहां पे और एक नीचे, तो T Y is equal to कितना बेटा, टू। तो T X divided by T Y कितना हो गया बेटा, फाइव डिवाइडेड बाई कितना आ गया, टू आ गया। I hope it is clear to all. समझ में आई चीज, बेसिक चीज है, बट यही चीज यदि आप उससे करोगे तो हाफ लेना पड़ता है, अलग अलग कंसेप्ट, कुछ नहीं लेना है आपको। मैंने जो कटिंग पॉइंट्स की फंडामेंटल बताया वो आप यूज करो, आपको डेफिनेटली देखो बल्ले बल्ले फायदे में रहोगे, ठीक है। तो ये हुआ पहले टाइप का क्वेश्चन। अब आते हैं <clears throat> अब आते हैं बेटा सेकंड टाइप के क्वेश्चन को, जहां से फेज डिफरेंस को देख के आप डायग्राम कैसे बना सकते हो, फेज डिफरेंस को देख के। तो देखिए बच्चे, यहां पे मैंने कुछ चीज आपको लगा के दी है। मैंने आपको बताया कि यदि मैं cro को स्टार्टिंग से देखता हूं तो cro कहता है कि भाई मेरे पास दो डिफ्लेक्शन प्लेट है, एक है भैया वर्टिकल और एक है हॉरिजॉन्टल। तो वर्टिकल पे एक अलग सिग्नल आएगा, एक हॉरिजॉन्टल पे अलग, ठीक, समझ गए मेरी बात। अब आ जाओ इस टॉपिक पे। तो जब मैं वर्टिकल पे अलग लगाता हूं, ठीक है, ये कहां पे लगाया, वाई प्लेट पे लगाया, मतलब वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट पे लगाया गया। तो जब वाई प्लेट पे कोई सिग्नल लगाया, ठीक है, कहां से शुरू हो रहा है, जीरो से शुरू हो रहा है। ऐसे ही आपने कहां पे लगाया, हॉरिजॉन्टल पे लगाया। फ्रीक्वेंसी आपने सेम ही रखी है, फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज नहीं है, ठीक है। ये एक ऐसा केस है कि भाई फ्रीक्वेंसी में कोई चेंज नहीं है, सेम फ्रीक्वेंसी पे आपके फेज डिफरेंस अलग अलग हैं, तो डिजाइन कैसे बनेगी उसकी बात हो रही है, समझे। तो ये बताओ मुझे, ये जीरो से चालू हो रहा है, दोनों जीरो से चालू हो रहे हैं, तो आप देख सकते हो ये जीरो पहला पॉइंट यहां पे बना, गॉट it. फिर ऐसे पहले वाला का वन का वन बन गया, ऐसे वन का ऊपर एक लाइन चली गई, देखो ऊपर एक लाइन चली गई, ऊपर एक लाइन चली गई, और एक हॉरिजॉन्टल से एक लाइन आ गई, दोनों का जहां पे इंटरसेक्ट हुआ वो वन हो गया। दूसरा पॉइंट ऐसे और यहां से दूसरा पॉइंट ऐसे, दोनों का जहां इंटरसेक्शन हुआ वो आपका टू हो गया, क्लियर। ऐसे बच्चे आप लोग नेक्स्ट पकड़ो, थर्ड पॉइंट ऐसे चला गया और ये थर्ड पॉइंट ऐसे चला गया, दोनों जहां पे इंटरसेक्ट हुए वो थ्री पॉइंट। आप एक चीज नोटिस करा होगा आप लोगों ने कि अब जो डिजाइन बन रही है वो ऐसी डिजाइन बन रही है, कैसी, ये स्ट्रेट लाइन। तो ऐसी बहुत सारी डिजाइन पॉसिबल है। तो आपके पास एग्जाम में इतना टाइम नहीं है कि बैठ के पॉइंट्स मिलाओगे, इसीलिए मैं आप लोगों के लिए ऐसा ट्रिक लेके आ गया हूं, तो बढ़िया ब्रह्मास्त्र काम करेगा। तो चलो देखो सर क्या लेके आए आप लोगों के लिए, ये वाली डिजाइन। जब भी बच्चे आप क्या करोगे, जब भी बच्चे आपको बोलेगा क्वेश्चन में कि सर ये जीरो डिग्री या 360 डिग्री का फेज डिफरेंस है, तो आपको स्ट्रेट लाइन बनानी है। जब भी बोलेगा 30 डिग्री या 330 डिग्री का फेज डिफरेंस है, ठीक है, या फिर बोल सकते हो, या फिर बोल सकते हो, या फिर बोल सकते हो जीरो से लेके, या फिर बोल सकते हो जीरो से लेके 90 डिग्री तक और 270 डिग्री से लेके 360 डिग्री तक, ऐसे करके बात कर रहा हूं, तो उस समय पे आपका ये डिजाइन बनेगा। 45 डिग्री से ये थोड़ा सा देखो मोटा बन गया, जितना एंगल बढ़ता जा रहा है, जितना एंगल कम हो रहा है उतना कम, उतना पतला होता जा रहा है। 60 डिग्री पे थोड़ा सा और मोटा हो गया, 90 डिग्री पे पूरा सर्कल बन गया, पूरा सर्कल बन गया। मतलब इसकी लंबाई और चौड़ाई जो दोनों है वो लंबाई हो गई और ये चौड़ाई हो गई, दोनों बराबर है, ठीक है। तो ये कंडीशन आ गई। 120 डिग्री से 240 ये बना, 150 से ये और ये। तो आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, मैं आपको एक ऐसी बढ़िया चीज मैं बता देता हूं आपको, आपका काम हो जाएगा। देखो ये मैं एक लाइन खींचता हूं, ठीक है, ये अकॉर्डिंग टू फेज डिफरेंस, यहां पे एंगल नहीं है, ये फेज डिफरेंस पे बात हो रही है। मान लो कि फेज डिफरेंस 0 डिग्री है या 360 डिग्री है, 0 डिग्री है 360, तो उस समय पे बच्चे आपको एक ऐसी लाइन आपको मिलेगी। यदि बच्चे आपका 180 डिग्री, ठीक है, 180 डिग्री या माइनस 180 डिग्री बन रहा है, तो उस समय पे बच्चों आपकी ऐसी लाइन मिलेगी, ऐसी लाइन की डिजाइन मिलेगी। डन, पहला क्वेश्चन। दूसरी चीज, मान लो कि आपका फेज डिफरेंस 0 से 90 के बीच में, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो 270 डिग्री से 360 डिग्री के बीच में, तो आपका एलिप्स पता कैसे बनेगा, क्या बनेगा, एलिप्स बनेगा। कौन सा, 0 डिग्री से 90 डिग्री और 270 डिग्री से लेके 360 डिग्री, इसके बीच में यदि कोई फेज डिफरेंस आता है, इसके बीच में कोई फेज डिफरेंस आता है, तो वो एलिप्स ऐसे बनता है, एलिप्स ऐसे बनता है, एलिप्स ऐसे बनता है। तो सर दोनों में अंतर क्या है, इसमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बनेगा और इसमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। ये इंजीनियरिंग सर्विस में पूछा गया क्वेश्चन है, समझ गए कहानी। दूसरी चीज, यदि बच्चों आपका फेज डिफरेंस या तो 90 डिग्री है या फिर फेज डिफरेंस एग्जैक्टली 270 डिग्री है, तो उस समय पे आपको बनेगा सर्कल। उस समय पे आपको क्या बनेगा बेटा, सर्कल। समझ में आया? पर सेम दोनों में कुछ अंतर होगा, ये बनेगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और ये बनेगा बेटा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। <clears throat> गॉट इट? नेक्स्ट आ जाओ। यदि बच्चे आपका फेज डिफरेंस 90 डिग्री से लेके 180 डिग्री या फिर आपका इधर फेज डिफरेंस थर्ड क्वाड्रेंट में आता है कि भाई 180 डिग्री से लेके 270 डिग्री, तो बच्चों आपका जो, ठीक है, एलिप्स का जो डायरेक्शन है वो लेफ्ट में हो जाएगा और ये अभी भी क्या बनेगा, ये क्लॉकवाइज बनेगा। और ऐसे ही सेम डिजाइन बेटा यहां पे भी बनेगी, बट ये क्या बनेगी बेटा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन बनेगी। इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं पूछता है, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Got it? तो ये बहुत बेसिक और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट मैंने आपको दिया है, एक वीडियो के अंदर पूरा खत्म कर दिया है।
ठीक है, ऐसे बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर्स हमने अपने बैचेस के अंदर कवर करके रखे हैं। पूरा बिल्कुल जीरो से लेके यदि कोई बच्चा पढ़ना चाहता है ना वो भी कर सकता है। जैसे mahavitaran वाले बच्चों के पास जेई और एई के लिए बहुत कम टाइम है, तीस दिनों का समय, और ये चार सात सौ उनचास रुपए में बैच लॉन्च करके रखा है। एक्चुअल प्राइस इसकी चौबीस सौ निन्यानवे। तो आपके पास बहुत लिमिटेड टाइम है, ये आज रात को बारह बजे तक इसकी प्राइस बढ़ जाएगी। आप जल्दी से जल्दी ट्राई करिए, इस बैच को ले लीजिए और इनरोल कर लीजिए। जितने भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं वो सब कवर है, सब पूरे लेक्चर कवर है। तो आप जैसे मशीन के लिए साठ लेक्चर के लिए तीस दिन के अंदर नहीं पढ़ सकते, उसको तीन महीने का समय लगता है। वो चीज हमने लगभग दस लेक्चर के अंदर कवर कर दी है। POWER SYSTEM को हमने सात से आठ लेक्चर के अंदर कवर कर दिया, बेसिक इलेक्ट्रिकल पांच से छह लेक्चर के अंदर, इस तरीके से बिल्कुल प्रिसाइज कर दिया है। कम समय में सेम कंटेंट आपको मिल रहा है, तो प्राइस बढ़ सकती है। कई बच्चे ऐसे होंगे जो आरआरबी की भी तैयारी कर रहे होंगे, कई बच्चे ऐसे होंगे सर आरआरबी की तैयारी, आने वाले mahatransco ae की तैयारी भी कर रहे हैं, ठीक है, mahavitaran की जेईई की तैयारी कर रहे हैं। साथ ही साथ अब जैसे mahavitaran की डेट तो आ चुकी है, अब कम समय बचा है, तो हमने वन शॉट बैच उसको फ्री में डाल दिया है। वन शॉट बैच जो सात सौ उनचास रुपए की प्राइस है ना बच्चे, वो इसके अंदर फ्री में डाल दिया है, चौबीस सौ निन्यानवे के अंदर ही। एक्चुअल प्राइस चौबीस सौ निन्यानवे है, उसके अंदर ही हमने क्या कर दिया, सात सौ उनचास की जो, जो बैच है वो हमने फ्री में डाल दिया। एप्लीकेशन की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, फटाफट जाके आप इंस्टॉल कर लीजिए, वहां से जाके परचेज कर सकते हैं। कुछ भी लगे हमको डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करिए, और लेक्चर कैसा लगा हमें जरूर से जरूर बताइए। Thank you so much, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।